कनेक्ट करके देखेंगे पावर बैंक और के साथ। तो यहाँ पे सबसे पहले हमने लिया पावर बैंक और ये है मेरी सैमसंग की T seven portable S S D. तो सबसे पहले हम पावर बैंक को यूज़ करके इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट करके देखते हैं कि ये कनेक्ट होगी या नहीं। तो पहले सबसे पहले हम सारे कनेक्शंस ले लेंगे, है ना। आपके पास ये अडप्टर होना ज़रूरी है, कोई भी डुप्लीकेट अडप्टर ना ले, वो iPhone के साथ बिल्कुल भी कंपेटेबल नहीं रहेगा। तो सबसे पहले अब हम अपने कनेक्शंस करने शुरू करते हैं। तो ये आपके चार्जर की केबल है जो आपके पास होनी चाहिए, ये भी आपको ओरिजिनल ही लगानी पड़ेगी, ठीक है। ओरिजिनल केबल ही आपको यूज़ करनी पड़ेगी, डुप्लीकेट केबल ये भी नहीं चलेगी। तो आपको सबसे पहले तो चार्जिंग वाला जो साइड है यहाँ पे लगा लेना है। कनेक्शन देखिए बिल्कुल ध्यान से करिए। तो आपको जो चार्जिंग वाला साइड है यहाँ पे अपनी केबल का यहाँ पे लगा लेना है और जहाँ से चार्ज होता है वो वाला आपको पावर बैंक में लगा देना है पावर के लिए। उसके बाद आपको अपनी जो केबल है वो SSD के साथ कनेक्ट करनी है, सी टाइप वाली, और जो दूसरी यूएसबी वाली साइड है वो आपको कनेक्ट करनी है अडेप्टर के साथ। तो अडेप्टर के साथ कनेक्ट करते ही आपका ये जो कनेक्शन है ये पूरा हो गया। अब जो पावर बैंक है वो अडेप्टर से SSD को पावर देगा और जो हमारा दूसरा लाइटनिंग वाला पोर्ट है वो हमारे iPhone से कनेक्ट होगा। तो देखते हैं कि ये कनेक्ट करने के बाद अभी चलेगा या नहीं। तो मैंने कनेक्ट कर दिया है, तो कोई भी पॉपअप वगैरह कुछ नहीं आ रहा है। फाइल्स में जाके देख लेते हैं कि SSD शो कर रही है या नहीं। तो यहाँ पे भी अभी तक SSD शो नहीं हुई है, तो इसका मतलब SSD नहीं चल रही है। हम पावर बैंक भी एक बार ऑन ऑफ करके देखते हैं, तब भी नहीं कोई पॉपअप आया। अभी भी SSD है जो वो काम नहीं कर रही है बिल्कुल। तो यहाँ से हमको ये देखने को मिलता है कि जो हमारी ये SSD है ये पावर बैंक से भी नहीं चलेगी, क्योंकि पावर बैंक भी इसको इनफ पावर नहीं प्रोवाइड कर रहा है। एक बार फिर से हम अटैच करके देखते हैं कि कोई कनेक्शन में तो दिक्कत नहीं है। नहीं, अभी भी यहाँ पे जो ये SSD है वो नहीं चल रही। यहाँ से अब हमको कैसे पता चलेगा कि SSD नहीं चल रही? यहाँ पे SSD पे भी कोई लाइट नहीं आ रही। तो यहाँ से ये कंक्लूजन निकलता है कि अडेप्टर लेने के बाद भी आपका जो पावर बैंक के थ्रू ये SSD है फ़ोन से कनेक्ट नहीं होगी। तो अब हम इसको कैसे कनेक्ट करेंगे? अब हम इसको ट्राई करेंगे कनेक्ट करने की चार्जर के थ्रू, क्योंकि जहाँ पे हमने पावर बैंक लगाया वहाँ पे हम डायरेक्टली चार्जर लगा के ट्राई करेंगे कि SSD कनेक्ट होती है नहीं। तो वीडियो एंड तक देखना, आपको पता लगेगा। तो वही सेम कनेक्शन के साथ जहाँ पे पावर बैंक लगा था उस जगह पे आपको डायरेक्टली सॉकेट से कनेक्ट कर देना है। तो जैसे ही सॉकेट से कनेक्ट किया ना, तो देखते हैं कि अभी आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये जो हमारी SSD है वो काम करने लग चुकी है। फाइल्स में जाएंगे, फाइल्स में आपको जाते ही यहाँ पे जब जाएंगे ना आई क्लाउड से बाहर, तो जैसे ही फाइल्स वाले उसमें जाएंगे, ब्राउज वाले सेक्शन में जाना है, तो आपको देखने को मिल जाएगी कि मेरे SSD है वो काम कर रही है। SSD के ऊपर भी ब्लू लाइट आ चुकी है। ब्लू लाइट आने का मतलब है कि SSD सक्सेसफुल कनेक्ट हो चुकी है। और देख सकते हैं कि SSD खुल भी रहा है, उसमें जो फाइल पड़ी है आपको वो भी दिख रही है। तो एक बार अभी आपको ये तो कंक्लूजन निकल गया कि आपको ये चार हज़ार का अडेप्टर लेना है, उससे आपकी कोई भी SSD, कोई भी Pendrive वगैरह iPhone से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाएगी, कोई भी डुप्लीकेट अडेप्टर से नहीं होगी, ना ही कोई पावर बैंक से ये कनेक्ट होगी। अगर आपको कनेक्ट करना है तो आपको ओरिजिनल एप्पल का चार्जर, आपको ओरिजिनल ही सब कुछ, सारे ओरिजिनल ही iPhone का अडेप्टर चाहिए। इनके सारे कनेक्शन सही से करने के बाद, कनेक्ट करने के बाद ये चल जाती है। उसके बाद यहाँ पे हम कॉपी पेस्ट करके देख लेते हैं कि स्पीड क्या रहेगी। तो ये मैंने कॉपी कर दी, तो विद इन वन सेकेंड ये डेटा कॉपी हो गया।